इंडियन आइडिल का ग्याहरवा सीजन लगाता सुड़कियों में बना हुआ हर अपते शोव पर खास एपिसोड होते हैं जिनमें खास महमानों को बुलाया जाता है इंडियन आइडिल का ये एपिसोड कुछ जादा ही खास रहा इस हकते सीनियर सेटीजन स्पेशल रखा गय जिनमें खास महमानों को बुलाया गया ये खास महमान थे बहुत सारे सीनियर सेटीजन जिन्हों ने सेट पर बहुचकर कंटिस्टेंट को अपना आशिरवाद दिया अब ये तो तय है कि अगर सेट पर सीनियर सेटीजन के लिए स्पेशल एपिसोड रखा गया है तो पुर हर हफ़ते इंतजार रहता है सभी के मन में ये बात रहती है कि सणी कौन सा गान गाने वाले हैं इस हफ़ते सीनियर सेटीजन एपिसोड में भी सणी हिंदुस्तानी अपने परफॉर्मेंस से सभी को एक बार फिर अपना मुरीद बना दिये हैं सबसे खास बात ये रही कि परफॉर्मेंस में उनका साथ दिया नुसरत साहब के सहयोगी रोशन अली साहब ने अब जब स्टेज पर नुसरत साहब की तरह गाने वाले सणी और खुद नुसरत साहब के सहयोगी एक साथ किसी गाने को परफॉर्म करेंगे तो स्टेज पर आग लगना तो तैह ही है ऐस सही कुछ हुआ पांच जन्वरी को हुए इडिनाइडर के एपिसोड में जो की सीनियर सिटिजन स्पेशल एपिसोड था जहां रोशन अली साहब और सनी हिंदुस्तानी ने एक साथ स्टेज पर परफॉर्म कर सभी का दिल जीत लिया सनी और रोशन अली साहब ने क्या से क्या हो गए देखते देखते गाने पर परफॉर्म कर सभी का दिल जीत लिया इस गाने पर जब सनी अपने सिर लगाए तब माहौल देखने लायक था रोशन अली साहब और सनी हिंदुस्तानी की ये जुगल बंदी इतनी शामदार थी कि पूरे स्टेज का माहौल बदल गया सनी की गाय की और रोशन अली साहब की ढोलब की थाप सुनकर सभी मदहोश हो गए सनी हमीशा ही अपने बहतरीन गानों से सभी का दिल जीत लेते हैं और सनी ने इस बार भी यही किया और एक बात फिर सनी सब का दिल जीतने में काम्याब हो गए subscribe our channel and press the bell icon for more updates